जीवन में सान्ती या आनन्द को पाने के लिए निश्चित ज्यान होना चाहिए। आपको बौद्दिक रूप से समझ के जीवन के जो रहस्य है जो नियम है उस नियम के प्रती निश्चित होना चाहिए। जब आप निश्चित होंगे किसी ज्यान पर तबी आपको सान्ती या आनन्द का फ्रीडम का अनुबब होगा। मित्रों, जीन लोगों को हम बुद्धपुरूश वा मुक्तपुरूश बोलते हैं, जब तक उनके शरीर रहेगा, तब तक उनको भी कस्ट होगा। मगर हम इस तरह सोचते हैं, जो मुक्तप हो गया, जिसने इनलाइट्मेन पा लिया, उसको तो दुख नहीं होगा, उसको कुछ कस्ट नहीं होगा, उसके मन में बिचार नहीं चलेंगे। मगर ऐसा नहीं है, जब तक ये सरीर होगा, जब तक ये सास चलेगा, तब तक विचार भी चलेगा। क्यूंकि विचार सरीर को रच्छा करने के का विवस्ता है, अगर आपके सरीर में भूख लग गया, तो आपको कैसे पता चलेगा, विचार के कारण ही पता चलेगा, विचार ही आपको भूख लगा बोलेगा। आप जा रहे हैं, तो उदर से कार आ रही है, तो आपका सरीर को पता नहीं होगा, उदर से कार आ रही है, आपका मन को पता होगा, मन आपके सरीर को हटाएगा। तो मन या बिचार सरीर को रच्छा करने की बिवस्ता है, इसको बना रखने की बिवस्ता है, इसलिए जब तक सरीर होगा, तब तक बिचार होगा, पहली बात. इसलिए मुक्ति वा आनंद या मुच्छे पाने का अर्थ इसकिसिम का नहीं है कि जैसे किसी के मन में विचार ही नहीं आते किसी के सरीर में बिमारी ही नहीं होती किसी के सरीर में कस्ट ही नहीं होता इसकिसिम का है नहीं किसकिसिम का है मुक्छे का अर्थ उसके बारे में हम बात करेंगे मित्रों अगर सांता होना चाहते हैं तो आपको सांति की काम अना छोड़नी चाहिए क्योंकि जीवन का ये नियम है जिस चीस को आप चाहोगे वो आपको नहीं मिलेगा और जिसको आप नहीं चाहोगे वो आपको मिल जाएगा ठिक उल्टा गणिते हैं जैसे दिमाग में जिस विचार को आप बोलेंगे कि नहीं आना चाहिए वो ही विचार ज्यादा आएगा और जिस विचार को आप बोलेंगे कि ये विचार आना चाहिए वो विचार आपको नहीं आएगा तो अगर आप इस तरह सोचेंगे अपनी जीवन में सांती लाने के लिए कि मुझे सांती चाहिए तो आपको सांती नहीं मिलेगे तो सांती या आनंद वा मुक्षे पाने का अर्थ ये नहीं होगा कि आप उसको चाहो, चाहने से कुछ नहीं हो गया, अगर चाहने से हो गया होता, तो कौन नहीं चाहता भाई, शांती, आनंद, ज्ञान, सभी लोग चाहते हैं, मगर किसी को ये मिलता नहीं है, तो इसलिए चाहने का मार्ग इसमें नहीं है, और आपके जीवन में असांती है, तो उससे बहर आना कैसे है इसकी कला आपको जानने चाहिए वही निश्शिंत ग्यान है तो उस सांती से लड़के उसको मिटाके आप उससे नहीं जित पाओगे मगर उससे बहर आने का रास्ता क्या है वो रास्ता ये है कि वो तो रहेगा जीवन में जो असांती है मन में चलने और जो बिचार है जो दोन्द है वो रहेगा ही सबी को रहेगा बुद्ध पुरुस के मन में भी इस किसम का बिचार चलते ही रहेगा मगर बुद्ध पुरुस और हम में क्या फरक है कि हम उस दोन्द में उलज जाते ही, बुद्ध पुरुस उस दोन्द से अच्छूत रहते हैं, दोन्द तो दोनों को ही होगा, मगर जो मुक्त पुरुस है वो यह जानेगा, कि यह सरीर में चिंता हो रहा है, सरीर में बिमारियां हो रही हैं, तो यह जानके वो अपने केंद्रा में रहेगा, और उसको इसका प्रभाप नहीं पड़ेगा, हमको क्या होगा, कि जो दोन्द पैदा होगा, जो उलजन पैदा होगा, उससे हम दूर नहीं रहेंगे, उसी में हम चिपक जाएंगे, और उसी को भोगेंगे, इसलिए कस्त तो दोनों को ही होगा, मगर एक उससे अप्रभावित होगा, एक उससे प्रभावित होगा, तो मुक्तपुरूस कैसे अप्रभावित होते हैं, इस बात को जानना है, तो सांती या असांती या बेचाइनी है, तो उससे मुक्तपुरूस कैसे अप्रभावित होते हैं, क्यूंकि उन असान्ति और बेचाईनिक से लड़के उनको नस्त करके उनको उसक अनुभब नहीं हुआ है क्योंकि लड़के और चाहने से नहीं होगा हमने यह बता लिया तो वो किस प्रकार उससे अप्रभावित होते हैं कि वो लोग वो मन, विचार, असान्ति, चिन्ताईं जो है उसको वो लोग स्विकार कर देते हैं ठीक है उसको वो स्विकार कर देते हैं ठीक है यह है यह होगा ही जब तक सरीर होगा तब तक बिमारियां होगी जब तक मन होगा तब तक चिंताएं होगी और सभी को होगी इस तरह वो सोचेगा वो मुझे क्यों हुआ हुआ चिंता इस तरह नहीं सोचेगा ज़िसे हम लोग सोचते हैं मुझे क्यों चिंता हुआ, मुझे तनाप क्यों हुआ, मुझे दुख क्यों हुआ, मुझे thế skater इस परकार जानेंगे कि मुझेही नहीं कि सब야지 को होता है जितने को आदमी है सबी का सरीर में साहस सलता है किले हैं। लगातार, चल रहा होता है सभी के मन में विचार चल रहा होता है, सभी के सरीर में दुन्दः हो रहा होता है तो सभी लोग परिशान है तो इस प्रकार अपने जो असांति है उसको सिंप्लिफाइट कर देना है उसको बढ़ाना नहीं है मगर हम जब बोलेंगे कि मुझे क्यूं हुआ तो हम इसको बढ़ाना चाहते है इसको हम ज्यादा बढ़ा करना चाहते है मुझे ही क्यूं हुआ, महीं बीच में लाएं मगर यह सभी को होता है बाई सभी कोई भी आदमी हो, चाहे समराट हो, चाहे गरीब हो उसका सरीर है, तो उसका सरीर में क्या होगा, दुखा होगा, कस्ट होगा, और वो सास चला रहा होगा, बिचारा, प्रतिपल उसका सरीर में सास चल रहा होगा, प्रतिपल उसके माइन में बिचार चल रहा होगा, और वो सिमित होगा, और वो अज्ञान में होगा, और वो देखते हैं, तो आप अपनी को देखने बग सभी को अपने में देखें, यह निश्यत ग्यान हो गया, असली ग्यान इसका यही है, कि जैसा आपको अभी हो रहा है, ऐसा सभी को हो रहा है, आपको अकेला आपको ही नहीं हो रहा है, आपके साथ सल रही है, सभी की साथ सल रही ह आपकी दिमांगे विचार चल रहा है, सभी की दिमांग, सभी लोग परिशान है आप जए से, तो उस परिशानी को आप स्विकार करना है ये जानके, कि ये मुझे ही नहीं, ये जीवन का एक बिवस्ता है, जीवन का एक नियम है, ये निशुरल लौ है, ये सभी को होगा, ये उतना बड़ा मालूम नहीं होगा, हम इसको स्विकार कर पाएंगे, क्योंकि जहां सभी को एक नियम लगता है, तो सभी लोग मान देते हैं, स्विकार कर देते हैं, जैसे हमारे राज्ये में ला होते हैं, बहुत सारे संविधान होता है, तो वो सभी लोग उसको मानते हैं, अ कि एक नियम किसी के लिए दूसरा नियम हो तो हम बिरूत करेंगे मंगर सभी के लिए है तो गलत नियम लिखा होगा तो भी सब लोग मानते हैं मान रहे होते हैं क्योंकि सम्मिधान में और आई नियमों में बहुत सारी गलत चीज लिखी होते हैं मंगर सभी लोग मान देते है उसको स्वीकार करना है जब आप इसको निशिंत होकर ये बात जानेंगे और इसको स्वीकार करेंगे तो क्या होगा कि आप इससे कुछ भितर प्रविश इससे आप भिन्न होते चले जाएंगे पहले इस्थिति में आप इसका बिरोद करते थें तो आप इसे संबंदित हो जाते थें अब स्वीकार कर देते हैं तो स्वीकार करने के कारण क्या हो जाता कि उस चीज का प्रभाब हम पर कम पढ़ जाता और हम उससे थोड़ा हट जाते हैं हम अपने अंदर घुश जाते हैं, तो ऐसे ही अपने असांतिय और बेचाईनी को स्वीकार करना है, उसको ना मत बोलना है, यह है, सभी की जिबन में है, तो इसको आराम से इसको भोगना है, स्वीकार भाब से भोगना है, इसको स्वीकार करना है, तो जब आप स्वीकार करें तो आप धिरे धिरे पीछे हड़ जाएगे और आप अपनी भीतर का उस केंद्र पर पहुंच जाएगे जहां आपको कोई ही भी विचार, चिंतन, चिंता, पेचाईनी इत्यादी पहुंच नहीं पाएगे। तो ये बात ऐसी है कि जैसे बाहर गर्मी के दिन है सुरज की तेज की रणे तपक रही है और कोई आदमी बैठा है बाहर तो उसको उधर गर्मी हो गई तो वो क्या करेगा वहां से हटके जहां पर साया है वहां पर बैठेगा है। तो जो निश्चिंत ग्यान है जो बुद्धपुरूश है वो इसी परकार के होते हैं। मन में बहुत गर्मी है शरीर में बहुत गर्मी है तो उस गर्मी को भोगनाने चाहते हैं इसलिए हट जाते हैं और चाया में बढ़ जाते हैं। वगर्णी वहाँ पर है शरीर पर, वो कहीं नहीं गई, मगर वो वहाँ से पिछे सरक जाते हैं, तो हमारे अंदर सरकने का ऐसा केंद्र है, जिसको आत्मा बोलते हैं, जिसको चैतन्य बोलते हैं, हमारे भितर, जिसको बोला गया है कि गहरे पानी पैट, गहरे में अपने भित अस्परसिते, शरीर से और विचार से, तो अगर आप वहाँ पर पहुंच जाएंगे, तो शरीर और मन का प्रभाब आप पर नहीं पड़ेगा, जैसे आप छायां में चले जाएंगे, तो सुरज का प्रभाब आपके उपर नहीं पड़ेगा, मगर आपने सुरज गर्मी में आप बैठी हुए सुरज आपको दुख दे रहा है, तो अगर आप सुरज के उपर पानी छिड़कने लगे, सुरज से अफाइट करने लगे, तो आप वह गर्मी से बाहर नहीं आपाएंगे, मगर यही करते हैं हम जो लोग सांती चाहता है, वो यही इसी तरह क्राक्टिस करता है, वो सुरज के गर्मी को हटाने के लिए सुरज में पानी छिड़क रहा हुता है, या हटकेला से उसको रोखना चाह रहा है, माझा दोखी छेरे चीजे है उसको हम रटने ही सकेङे मगर मबढ़ा चीजे है जो भी लोक ध्यान और अध्यात्मा और साधना इस तरह करते हैं उन्मे से 99% लोग इसे से लिचाईना के लिए उसको पाने से बुजाना चाहते है उसको पनी प्रियास करते हैं, जैसे सूरज, मगर जो बुद्धपुरुस होगा, वो उससे पिछी सरकेगा, वो जहां चाया है, वहां जाकर बैठेगा, तो इसी तरह हमने भी अपने भीतर का चाया, विश्राम इस्थली हमारे भीतर है, जहां पर बाईये विश्यों का प्रभाप नहीं अंदर है, तो वहां पर सरकना है, मन और विचार को कुछ नहीं करना है, वो अपने जगापर होंगी ही, मगर हम पिछे सरकना है, वो पिछे सरकने का सर्त क्या होगा, कि आप उसको स्विकार करना होगा, उसको सिंप्लिफाइट करना होगा, सभी को ये वता है, ये जानकर उ अब बिरोद करेंगे, मुझे ही क्यों आप बोलेंगे, तो आप उसी में उलत जाएंगे, और आप पिछे जो आपके अंदर का जो छाया है, जहां पर ब्रिच्छे है, बहुत सितल देने वाला ब्रिच्छे, तो वहां पर आप जाने पाएंगे, तो वहां पर जाने के लिए उस मान और सरीर की जो गर्मी है, तो उससे हटना चाहिए, उससे हटोगे कैसे, उससे समंद तोड कर, हैंने समंद तोड कर ही हम किसी जगा से हट सकते हैं, नहीं तो आप उसी से बढ़ जाएंगे, और वह असानति क्यों ही मुझे यह नहीं होनी चाहिए, इसको मैं हटाना इस प्रकार हम दिमयागे विचार करेंगे, तो हम उससे संबंदित हो जाएंगे, और हम उसी में बधे रहेंगे, और हम तीछे जाने का रास्ता बंद हो जाएगा, तो इसलिए पिछे जाना चाहते हैं, अपने अंदर, तो आपको यह सर्त है, कि अपने जीवन की जो चिंत स्विकार भाव से उसमें रहना चाहिए, उसकी प्रते जागना चाहिए, उसको गलत नहीं बोलना चाहिए, और उसे समन्द हटाना चाहिए, और समन्द जब हटाएंगे, तो आप पिछे-पिछे अपनी भितर का उस दुनिया में पहुचेंगे, जहां पर ये चीज़े नहीं होंगी जहां पर सान्तिय और विश्राम और आनन्द होगा जब आप अपने भितर का इस किसिम का प्रिच्छे देख पाएंगे जान पाएंगे एक बार उधर जाने की कला आप सिख जाएंगे तो आपकी जीवन फिर अध्यात्मा आ गया तो फिर आप जब भी असान्ति हो पि प्रानासिक को गर्मी है इसको सिम्पलिफाइड किना से करना है और इसको स्विकार करके इसको समंद्ध हटा कर अपने अंदर में पिछ्य कैसे सर 750 ओंगे और उसो भीस्रांति देने वाली चाया में कैसे Wrap Santak है इसके अगर आप प्राक्टिकल प्राक्टिस करना चाहते हैं तो आप मेरे कुछ प्राइवेट मेंडिटेशन की वीडियो जहें वो आप सुने और करें उस उन वीडियो को पाने के लिए मुझे आप वार्च अप पर बात करें उसका नमबर मैंने दिस्क्रिप्शन में दे करें वीडियो